आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम CLASS LOADING कॉन्सेप्ट के बारे में स्टडी करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जावा का प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है तो उसमें जो क्लासेस होती हैं वो किस तरीके से लोड होती हैं और कौन-कौन से मेंबर्स लोड होते हैं। Now during execution of Java application classes are implicitly loaded by JRE when they are referenced first loaded class. देखिए जावा में CLASS LOADING होती है, सबसे पहले वो क्लास लोड होती है जिसको कि आप रन कराना चाहते हैं। इसके बाद उस क्लासेस के इनसाइड जितनी क्लासेस का आपने रेफरेंस दिया होता है वो आपकी ऑटोमेटिकली क्लासेस लोड हो जाती हैं। कौन-कौन से मेंबर्स पहले लोड होते हैं, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि जो हमारे स्टैटिक मेंबर्स होते हैं वो क्लासेस लोड होते समय सबसे पहले मेमोरी में जाते हैं, उनको सबसे पहले मेमोरी दी जाती है। Now students, a class can be asked to explicitly load using Java tool. देखिए जावा के प्रोग्राम को जब आप रन कराते हैं, ये जो इंस्ट्रक्शन है जावा ए, ये बेसिकली क्या है, आप जावा के प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करा रहे हो, आप जावा के प्रोग्राम को रन करा रहे हो। जब आप ये इंस्ट्रक्शन देते हैं तो इस इंस्ट्रक्शन का बेसिकली मीनिंग ये हो, तो इसका मतलब ये होता है कि जेवीएम जो हो, जेवीएम को इंस्ट्रक्शन दी, दी जाती है कि आप क्लास ए को लोड करिए और उसके मेन मेथड को एग्जीक्यूट करिए। Now student, suppose मेरे पास में एक फाइल है, इस फाइल के इनसाइड मैंने दो क्लासेस बनाई हैं, एक मैंने क्लास ए बनाई है, दूसरी मैंने क्लास बी बनाई है। अब इन दोनों क्लासेस को जब हम देखते हैं तो मैंने जो मेन मेथड है वो क्लास बी के इनसाइड डिफाइन किया है। It means जब आप इस क्लास को रन कराएँगे तो आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन लिखनी होगी Java B. Now students, now students जब आप इसको लोड करेंगे, इस क्लास को इंस्ट्रक्शन देंगे, तो सबसे पहले main method execute. Now, now students जब आप क्लास बी के इनसाइड क्लास ए को आप रिफर करेंगे तब ये वाली क्लास आपकी ऑटोमेटिकली लोड हो जाएगी। Now, now students देखिए अब मैं आपको सीक्वेंस बताता हूँ जिस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग सारे के सारे मेंबर्स लोड किए जाते हैं। The following sequence of the events occur when class is referenced first time in an application. जब आप किसी भी एप्लीकेशन में क्लास को पहली बार रिफर करते हो तो सबसे पहले क्या होता है, मेमोरी में क्लास लोड होती है। क्लास लोड होने के बाद में जो हमारे स्टैटिक डाटा मेंबर होते हैं उनको सबसे पहले क्रिएट किया जाता है मेमोरी के इनसाइड। इसके बाद में S I B, S I B का बेसिकली मीनिंग होता है आपका स्टैटिक इनिशियलाइजर ब्लॉक। अगर आपका स्टैटिक ब्लॉक होता है तो उसको डिफाइन किया जाता है, डिफाइंड है तो उसको एग्जीक्यूट किया जाता है। नाउ इसके बाद में सारे के सारे आपके ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं। Now students diagrammatic expression देखते हैं तो बेसिकली क्या होता है, जेआरई सबसे पहले लोड करता है क्लास को जावा वर्चुअल मशीन में। आपने now students सबसे पहले क्या करता है, जेआरई जो होता है वो क्लास को लोड करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, जब आप इंस्ट्रक्शन लिखते हैं जावा क्लास का नेम, तो उस क्लास को सबसे पहले मेमोरी में लोड किया जाता है। तो सबसे पहले क्या होता है कि क्लास को जेवीएम में लोड किया जाता है। अगर आपने जिस क्लास को रिफ़र किया है, जैसे कि आपने क्लास ए, इसके बाद में जिस क्लास को आपने रेफ़र किया है वो क्लास सबसे पहले लोड होती है। जैसे कि क्लास ए को मेमोरी दी गई। अगर आपने इस क्लास के इनसाइड इन क्लासेस को रिफ़र किया है तो ये क्लासेस ऑटोमेटिकली लोड हो जाती हैं, इम्प्लिसिटली लोड हो जाती हैं। आपको इनको एक्सप्लिसिट मेंशन नहीं करना होता है। Now students अब हम एक प्रोग्राम देखते हैं जिस प्रोग्राम की हेल्प से हम ये देखेंगे कि किस तरीके से क्लासेस जो होती हैं वो आपकी इम्प्लिसिटली लोड होती हैं CLASS LOADING में। सबसे पहले हमने एक क्लास ए क्रिएट की, इसमें हमने एक कंस्ट्रक्टर क्रिएट किया, एक हमने स्टैटिक ब्लॉक क्रिएट किया। कंस्ट्रक्टर जैसे कि मैंने आपको बताया है ऑब्जेक्ट को इनिशिएट करने के काम में आता है। जब आप क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो जो कंस्ट्रक्टर होता है वो ऑटोमेटिकली कॉल होता है और ऑब्जेक्ट इनिशियलाइजेशन के काम में आता है। Static block, static block automatically जो होता है वो लोड हो जाता है, आप इसको कॉल नहीं करते हैं। तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट लिखी हैं, ए is instantiated और दूसरा लिखा है आपका ए is loaded. अब हम क्लास बी क्रिएट करेंगे। इस क्लास बी में हमने एक स्टैटिक वेरिएबल बनाया है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि जो हमारे नॉन स्टैटिक वेरिएबल होते हैं, जैसे आपने इंटीजर ए लिखा, तो इसको इनिशियलाइज करने के लिए आप कंस्ट्रक्टर की हेल्प लेते हो, और जो हमारे स्टैटिक मेंबर होते हैं उनको इनिशियलाइज करने के लिए हमें स्टैटिक इनिशियलाइजर ब्लॉक की हेल्प लेनी होती है। यहाँ पे हमने लिखा ए इक्वल टू फाइव, इसके बाद लिखा system dot out dot print L N B is loaded, यानी बी को क्या किया गया, लोड किया गया। Now students, now student इसके बाद हमने क्लास सी क्रिएट की। इस क्लास सी में हम मेन मेथड को क्रिएट करेंगे। सबसे पहले क्या किया गया, स्टैटिक ब्लॉक बनाया गया और प्रिंट स्टेटमेंट में सी is loaded लिखा गया। नाउ हमने मेन मेथड क्रिएट किया, इसका सिंटेक्स मैं आपको पहले बताया जा चुका है। Public static void main, bracket के इनसाइड स्ट्रिंग और A R G S. Now सबसे पहले हम क्लास ए को रिफर कर रहे हैं। यहाँ पर हमने प्रिंट स्टेटमेंट दी referencing class A. Now refer का बेसिकली मतलब क्या होता है, आप उस क्लास को कॉल कर रहे हो। आपने क्या किया, इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। जब आपने इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किया A X equal to one new A, तो सबसे पहले ये वाली जो क्लास है, क्लास ए सबसे पहले लोड होगी। Now student इसके बाद में नाउ इसके बाद में referencing class B, class B को रिफर किया गया है। क्लास बी को रिफर करने का सिंटेक्स हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ए को एक्सेस करेंगे बी में। बी में जो आपने वेरिएबल ए बनाया था वो क्या था, आपका स्टैटिक था। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, किसी भी स्टैटिक मेंबर को कॉल करने के लिए आप class name dot member name लिखते हैं। अब देखिए हम क्लास बी को देखते हैं। अगर हम क्लास बी को देखें तो हमारे पास में यहाँ पे एक स्टैटिक मेंबर है, एक स्टैटिक ब्लॉक है। तो आप इसको जब इसको एक्सेस करेंगे तो आपने क्या किया, आप क्लास बी तक आए और बी तक आने के बाद में फिर आप क्लास जो उसका वेरिएबल है वहाँ तक गए। Now student तो सिंटेक्स क्या हो जाएगा, class name dot variable name, that is B dot A. था किस तरीके से हम किसी स्टैटिक मेंबर को कॉल करते हैं। स्टैटिक मेंबर को कॉल करने का syntax class name dot member name होता है। यहाँ पर हमने वेरिएबल को एक्सेस किया, स्टैटिक वेरिएबल को एक्सेस किया, तो class name dot variable name हमने लिखा। Now students अब हम इस क्लास को दोबारा रिफर करेंगे। क्लास ए को हमने दोबारा रिफर किया। रिफर, रिफर करने का बेसिकली मीनिंग मैंने आपको बताया कि आप उस क्लास को कॉल करोगे। तो आपने इस क्लास को क्या किया, दोबारा कॉल किया, दो दूसरा ऑब्जेक्ट बनाया ए वाई इक्वल टू का न्यू ए। Now students अब हम देखते हैं कि इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या आएगा। तो जब हमने सबसे पहले इस क्लास को रिफर किया था और जो हमने क्लास बनाई थी, तो इसमें सबसे पहले क्या होगा, स्टैटिक मेंबर कॉल होगा, यानी पहले क्या प्रिंट होगा, ए is loaded. उसके बाद में कंस्ट्रक्टर कॉल होगा और प्रिंट होगा A is instantiated. Now students तो जब इस प्रोग्राम को आप रन कराएँगे तो यहाँ पे सबसे पहले लिखे आएगा ए is loaded, उसके बाद में लिखे आएगा ए is instantiated. Now इसके बाद हमने क्लास बी को रिफर किया है, क्लास बी के मेंबर को हमने कॉल किया है। तो जब आपने देखा था कि इसमें हमने ए को जो वैल्यू दी थी वो ए वैल्यू थी, ए इक्वल टू फाइव था। तो यहाँ पे नेक्स्ट प्रिंट होके आएगा Value of a of b is 5। Now अब हम इस क्लास को दोबारा क्या कर रहे हैं, रेफर कर रहे हैं, इस क्लास को दोबारा कॉल कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्लास जो होती है वो केवल एक बार मेमोरी में लोड होती है। तो जब हम इस क्लास को दोबारा यहाँ पे रेफर करेंगे तो यहाँ पे क्लास पहले आउटपुट आया था A is loaded, A is instantiated. अब यहाँ पे केवल ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा, आपका जो कंस्ट्रक्टर है वो कॉल होगा, क्लास लोड नहीं होगी, क्योंकि जो क्लास होती है वो केवल एक बार मेमोरी में लोड होती है। आप उसे मल्टीपल टाइम अगर कॉल करते हो तो केवल और केवल उसका ऑब्जेक्ट इनिशिएशन होता है। तो नेक्स्ट आप जब लिखेंगे इसको यहाँ पे लिख के आएगा A is instantiate, A is instantiated. Now students, तो इस तरीके से आपने देखा कि किस तरीके से CLASS LOADING परफॉर्म होती है। Now students, मैं स्टैटिक ब्लॉक के बारे में एक चीज़ आपको और बताता हूँ। जैसे कि हमने आपको बताया कि स्टैटिक ब्लॉक जो होता है सबसे पहले एग्जीक्यूट होते हैं। स्टैटिक ब्लॉक एग्जीक्यूशन के बाद में और सारे आपके जितने भी डाटा मेंबर्स होते हैं उनको क्रिएट किया जाता है और सारे के सारे फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं। Now students, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने एक क्लास टेस्ट बनाई, उसके बाद में एक स्टैटिक मेंबर लिया, एक नॉन स्टैटिक मेंबर लिया, स्टैटिक ब्लॉक बनाया। स्टैटिक ब्लॉक में i equal to ten static member को इनिशियलाइज किया और यहाँ पे लिखा स्टैटिक ब्लॉक कॉल्ड। इसके बाद में कंस्ट्रक्टर क्रिएट किया, उसके इनसाइड एक प्रिंट स्टेटमेंट दी जिसमें लिखा कंस्ट्रक्टर कॉल्ड। Now अब हम मेन मेथड को देखते हैं। अगर हम मेन मेथड को देखें तो यहाँ पर हमने दो ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं, एक test T one equal to का new test, second test T two equal to का new test. Now students, now students तो जैसा कि मैंने आपको बताया सबसे पहले स्टैटिक मेंबर कॉल होता है। मैंने स्टैटिक ब्लॉक पे स्टैटिक ब्लॉक कॉल्ड लिखा था तो सबसे पहले स्टैटिक ब्लॉक कॉल्ड प्रिंट हुआ, उसके बाद में कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ। लेकिन जब आप दूसरा ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं उसी क्लास का, तो जैसा कि आपको बताया गया है कि क्लास केवल एक बार मेमोरी में लोड होती है और जो आपके स्टैटिक मेंबर होते हैं वो भी आपके एक बार ही मेमोरी में लोड होते हैं। तो यहाँ पर दोबारा स्टैटिक ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं होगा, बट आपने ऑब्जेक्ट क्रिएशन किया है तो यहाँ पे आपका कंस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा और हमारा आउटपुट आएगा कंस्ट्रक्टर कॉल। तो स्टूडेंट आपने देखा किस तरीके से हम स्टैटिक ब्लॉक को एग्जीक्यूट करते हैं। तो स्टूडेंट्स आप ये ध्यान में रखेंगे कि जब भी आप क्लास में कोई स्टैटिक मेंबर डिफाइन कर रहे हैं तो उसको इनिशियलाइज करने के लिए आपको स्टैटिक ब्लॉक क्रिएट करना होगा और जो स्टैटिक मेंबर्स होते हैं वो सबसे पहले लोड होते हैं।
और जो हमारे ऑब्जेक्ट के साथ एसोसिएटेड मेंबर्स होते हैं वो आपके स्टैटिक मेंबर्स के बाद में लोड होते हैं। आफ्टर that सारे के सारे ऑपरेशंस परफॉर्म होते हैं। तो आपने देखा किस तरीके से CLASS LOADING परफॉर्म होती है। Hope you have understood this one. Thank you very much.